हेलो फ्रेंड्स, rklearningstudy में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह current affairs है april 2021 का फर्स्ट वीक का। जितने भी most important current affairs के क्वेश्चन बनते हैं उनको इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आप लोग लास्ट तक वीडियो देखना और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करना। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर आपको टच कर देना है और बगल में बेल आइकन को भी ऑन रखें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे और शेयर नहीं किया तो शेयर ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न है, किस देश के साथ भारत के पास एक रणनीतिक ऊर्जा भागीदारी है? तो राइट आंसर है अमेरिका देश के साथ भारत के पास एक रणनीतिक ऊर्जा भागीदारी है। संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ भारत के पास एक रण-, रणनीतिक ऊर्जा भागीदारी है। दोनों देश जल्द ही भारत अमेरिका रणनीतिक ऊर्जा भागीदारी पेट्रोलियम का पुनरुद्धार करेंगे और दोनों देशों की नई प्राथमिकताओं का प्रदर्शन करेंगे। अगला प्रश्न है, जल जीवन मिशन की योजना घोषणा वर्ष डैश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की गई थी। राइट आंसर है 2019 में। जल जीवन मिशन की घोषणा वर्ष 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, दुशांबे किस देश की राजधानी है? राइट आंसर है तजाकिस्तान की। दुशांबे तजाकिस्तान देश की राजधानी है। अगला प्रश्न है, एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक का नया संस्करण किसके द्वारा लिखा गया है? राइट आंसर है नरेंद्र मोदी द्वारा। एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक का नया संस्करण नरेंद्र मोदी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न है, डैश राज्य ने दो वातानुकूलित मोबाइल मेडिकल वैन राष्ट्र को समर्पित किया है। राइट आंसर है महाराष्ट्र राज्य ने दो वातानुकूलित मोबाइल मेडिकल वैन राष्ट्र को समर्पित किया है। 20 लाख रुपए लागत की ये वैन जिले के दूर दराज के इलाकों में आधुनिकतम क्लिनिक और स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराएंगी। अगला प्रश्न, एक महिला के नेतृत्व वाले स्टार्टअप का नाम क्या है जिसने कम लागत वाली इंटरनेट सेवाएं विकसित की है? राइट आंसर है एस्ट्रम। एक महिला के नेतृत्व वाले स्टार्टअप का नाम एस्ट्रम है जिसने कम लागत वाली इंटरनेट सेवाएं विकसित की है। अगला प्रश्न है, नौसैनिक अभ्यास पासेक्स भारत और किस देश की सेना के बीच आयोजित किया गया है? राइट आंसर है अमेरिका। भारत और अमेरिका के बीच नौसैनिक अभ्यास पासेक्स आयोजित किया गया है। अगला प्रश्न है, किसको विक्टर ऑफ बसंतार के नाम से जाना जाता था जिनका हाल ही में निधन हो गया है? राइट आंसर है lieutenant general Walter Anthony Gustavo को, यानी बैक पिंटो। अगला प्रश्न है, unique land parcel identification number योजना किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च करेगा? राइट आंसर है ग्रामीण विकास मंत्रालय लॉन्च करेगा unique land parcel identification number.
अगला प्रश्न है, रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस देश में स्थित है? राइट आंसर है बांग्लादेश में। अगला प्रश्न है, किस राज्य में महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है? राइट आंसर है मध्य प्रदेश राज्य में महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है, किस कंपनी ने दक्षिण पूर्व एशिया को उत्तरी अमेरिका से जोड़ने के लिए दो अंडर सी इंटरनेट केबल लगाने की योजना बनाई है? तो राइट आंसर है फेसबुक। फेसबुक कंपनी ने दक्षिण पूर्व एशिया को उत्तरी अमेरिका से जोड़ने के लिए दो अंडर सी इंटरनेट केबल लगाने की योजना बनाई है। अगला प्रश्न है, किसने स्वेज नहर से विशाल मालवाहक जहाज को बचाया है? राइट आंसर है बोस्कालिस। बोस्कालिस ने स्वेज नहर से विशाल मालवाहक जहाज को बचाया है। अगला प्रश्न है, साबरमती रिवर फ्रंट का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? राइट आंसर है गुजरात राज्य में। अगला प्रश्न है, किसको एमनेस्टी इंटरनेशनल के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है एग्नेस कैलमार्ट को। एग्नेस कैलमार्ट को एमनेस्टी इंटरनेशनल के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। ला पेरोस क्या है? तो राइट आंसर है नौसेना अभ्यास। ला पेरोस एक नौसेना अभ्यास है। थुरुई, अगला प्रश्न है, थिरुई पीक किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है मणिपुर में। मणिपुर की राज्य सरकार ने हाल ही में थुरुई पीक पर लगी जंगल की आग को बुझाने के लिए केंद्र सरकार की मदद मांगी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में विश्व टीकाकरण एवं लॉजिस्टिक्स सम्मेलन डैश देश में आयोजित किया गया था। राइट आंसर है संयुक्त अरब अमीरात में हाल ही में विश्व टीकाकरण एवं लॉजिस्टिक्स सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अगला प्रश्न है, डैश भारत के जी सेवन शेरपा है। कौन भारत के ग्रुप सेवन शेरपा है? राइट आंसर है सुरेश प्रभु। अगला प्रश्न है, किसने आई I am Jammu में सेंटर फॉर हैप्पीनेस आनंदमय का उद्घाटन किया? राइट आंसर है रमेश पोखरियाल निशंक। रमेश पोखरियाल निशंक ने आई I am Jammu में सेंटर फॉर हैप्पीनेस आनंदमय का उद्घाटन किया। अगला प्रश्न है, हजारी बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है गुजरात में। अगला प्रश्न है, क्यूलेक्स पिपियंस क्या है? राइट आंसर है मच्छर की एक प्रजाति है क्यूलेक्स पिपियंस। अगला प्रश्न है, किसने फलटन और पुणे के बीच डेमू सेवा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है? राइट आंसर है प्रकाश जावड़ेकर ने फलटन और पुणे के बीच डेमू सेवा, सेवा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। अगला प्रश्न है, फेरिक ब्रायन गारलैंड किस देश के अटार्नी जनरल हैं? राइट आंसर है अमेरिका के। फेरिक ब्रायन गारलैंड अमेरिका देश के अटार्नी जनरल हैं। अगला प्रश्न है, international transgender day of visibility dash को मनाया जाता है। राइट आंसर है इकतीस मार्च को।
इकतीस मार्च को international transgender day of visibility मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने क्षेत्रीय संपर्क योजना के हिस्से के रूप में कितने नए मार्गों पर विमानों का परिचालन शुरू किया है? राइट आंसर है बाईस नए मार्गों पर विमानों का परिचालन शुरू किया है। अगला प्रश्न है, वज्र प्रहार भारत और किसके बीच एक संयुक्त विशेष बल अभ्यास है? राइट आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका। वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच एक संयुक्त विशेष बल अभ्यास है। अगला प्रश्न है, किस अभिनेता को इक्यानवे दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? राइट आंसर है रजनीकांत को। रजनीकांत को इक्यानवे दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार भारतीय सिनेमा में बेहतर प्रदर्शन और उत्कृष्ट कार्यों के लिए दिया जाता है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना। दो हज़ार इक्कीस में इक्यानवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस वर्ष के लिए दिया गया है? तो दो हज़ार उन्नीस के लिए दिया गया है। भारतीय सिनेमा के पितामह के रूप में किसे जाना जाता है? तो दादा साहब फाल्के को जाना जाता है। कौन सा मंत्रालय दादा साहब फाल्के पुरस्कार को प्रदान करता है? तो सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय प्रदान करता है। मरणोपरांत दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो पृथ्वीराज कपूर थे। अगला प्रश्न है, भारत का स्वास्थ्य सेवा उद्योग वर्ष 2022 तक कितने होने की उम्मीद है? राइट आंसर है तीन सौ बहत्तर बिलियन डॉलर होने की उम्मीद है भारत का स्वास्थ्य सेवा उद्योग 2022 तक। अगला प्रश्न है, डैश देश 47 में जी सेवन शिखर सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता करेगा। राइट आंसर है इंग्लैंड देश 47 में जी सेवन शिखर सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता करेगा। अगला प्रश्न है, विश्व बैंक ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी 5.4 परसेंट से बढ़ाकर कितना कर दिया है? राइट आंसर है 10.1 परसेंट कर दिया है, 5.4 परसेंट से बढ़ाकर 10.1 परसेंट। अगला प्रश्न है, किस देश ने जानवरों के लिए पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन विकसित पंजीकृत की है? राइट आंसर है रूस। रूस देश ने जानवरों के लिए पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पंजीकृत की है। अगला प्रश्न है, कर्मचारी राज्य बीमा निगम के नए महानिदेशक कौन बने हैं? राइट आंसर है मुखमीत एस भाटिया कर्मचारी राज्य बीमा निगम के नए महानिदेशक बने हैं।
अगला प्रश्न है, विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा दो अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आईपीएल टीम दिल्ली कैपिटल के नए कप्तान कौन बने हैं? राइट आंसर ऋषभ पंत। हाल ही में आईपीएल टीम दिल्ली कैपिटल के नए कप्तान ऋषभ पंत को बनाया गया है। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया और किस देश ने मिलकर फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? राइट आंसर है न्यूजीलैंड। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड देश मिलकर फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा। अगला प्रश्न है, L and T technology services limited के नए एमडी एंड सीईओ का नाम क्या है? राइट आंसर है Amit Chadha. L and T technology services limited के नए एमडी एंड सीईओ का नाम अमित चड्ढा है। अगला प्रश्न है, शांतिर अग्रोसन ओग्रोसेना 2021 बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास किस देशों की सेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है? राइट आंसर है चार। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राइट आंसर है दो अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, एडुआई हेगर किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? राइट आंसर है स्लोवाकिया। एडुआई हेगर स्लोवाकिया देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अगला प्रश्न है, पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी डैश देश करेगा। राइट आंसर है उज्बेकिस्तान। पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी उज्बेकिस्तान देश करेगा। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? राइट आंसर है तेलंगाना राज्य में। भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र तेलंगाना राज्य में स्थापित किया जाएगा। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना किस राज्य सरकार द्वारा की गई है? राइट आंसर है राजस्थान। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड इन 2023 पब्लिक सर्वे रिपोर्ट को किसने जारी किया है? राइट आंसर है यूनेस्को ने। वर्ल्ड इन 2030 पब्लिक सर्वे रिपोर्ट को यूनेस्को ने जारी किया है। अगला प्रश्न है, इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2021 से किसको सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है जसपाल सिंह को इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? राइट आंसर है सुशील चंद्रमा चंद्रा।
सुशील चंद्रा भारत के चौबीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त बनेंगे। सुशील चंद्रा सुशील अरोड़ा की जगह लेंगे। मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं। अगला प्रश्न है, सुपारी पालन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर है डॉक्टर शैलेंद्र जोशी। सुपारी पालन नामक पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर शैलेंद्र जोशी। अगला प्रश्न है, H S H S H S N का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर है harmonised system of nomenclature. Harmonised system of nomenclature यह है, यह उन्नीस सौ अट्ठासी में विश्व सीमा शुल्क संगठन द्वारा अपनाया गया था और यह छः अंकों का कोड है जो विभिन्न उत्पादों को वर्गीकृत करता है। अगला प्रश्न है, विश्व शहर सांस्कृतिक मंच 2021 सम्मेलन की अध्यक्षता डैश देश करेगा। राइट आंसर है इंग्लैंड। विश्व शहर सांस्कृतिक मंच 2021 की सम्मेलन की अध्यक्षता इंग्लैंड देश करेगा। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? राइट आंसर है मल्लिका श्रीनिवासन। सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं मल्लिका श्रीनिवासन बने हैं। अगला प्रश्न है, यूपीआई पर एक बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी कौन बन गई है? राइट आंसर है फ़ोन पे। यूपीआई पर एक बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी फ़ोन पे बन गई है। अगला प्रश्न है, किस राज्य के हापुस आम को जीआई टैग प्रदान किया गया है? राइट आंसर है महाराष्ट्र को। महाराष्ट्र राज्य के हापुस आम को जीआई टैग प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला चौदह लेन वाला एक्सप्रेसवे का नाम क्या है? तो राइट आंसर है दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे। भारत का पहला चौदह लेन वाला एक्सप्रेसवे का नाम दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे है। अगला प्रश्न है, ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? राइट आंसर है अंशुमन सिंघानिया है। अगला प्रश्न है, कलिंग रत्न सम्मान 2021 से किसको सम्मानित किया गया है? राइट आंसर विश्वभूषण हरिचंदन को। कलिंग रत्न सम्मान 2021 से विश्वभूषण हरिचंदन को सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय समुद्री दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राइट आंसर है पाँच अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, सत्रहवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता किस देश करेगा? राइट आंसर है श्रीलंका देश करेगा। सत्रहवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता श्रीलंका देश करेगा।
क्वेश्चन फॉर यू, आपके लिए क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। प्रश्न है, किण्वन कैसी अभिक्रिया है? चार विकल्प है, इसमें से एक राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इस पर आपको टच कर देना और बगल में बेल आइकन को टच करके ऑल नोटिफिकेशन ओपन कर लेना ताकि आपको लेटेस्ट अपलोड वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you for watching.